नमस्कार, आप divyahimachaltv देख रहे हैं और मैं शिमला के पीटर हॉप के लॉन से अभी आपके साथ जुड़ा हूं और हमारे साथ सुखविंदर सुक्खू जी हैं। himachal चुनाव में जा रहा है, इसी साल विधानसभा के चुनाव होने हैं और कांग्रेस में इस चुनाव से पहले जो लीडरशिप से रिलेटेड जो क्वेश्चंस थे उनका जवाब सबको मिल गया है। तीन लोगों पर जिम्मेदारी चुनाव से पहले दी गई है और उसमें प्रदेश अध्यक्ष के तौर पे प्रतिभा सिंह हैं, सीएलपी लीडर पहले से मुकेश अग्निहोत्री थे, वो उसी पद पर हैं और प्रचार समिति का जो चेयरमैन है, कैंपेन कमेटी जो होती है, वो सुखविंदर सुक्खू देख रहे हैं। इसके साथ इनके पास एक पद और है जो टिकट कमेटी जो होती है, जिसमें एक जो मेंबर के तौर पे जिसमें प्रचार समिति के जो चेयरमैन है वो जा सकते हैं। इस बार जब ऑर्डर हुआ था तो उसको उसमें स्पेशल मेंशन था। ज़्यादा परिचय के ये मोहताज है नहीं, चर्चित चेहरा है कांग्रेस के कैडर में, छात्र राजनीति से लेकर अब तक जो है वो जो कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष तक के जो पद हैं वहाँ तक पहुँचे हैं। और एक बात और कि शिमला नगर निगम में दो बार पार्षद भी रह चुके हैं, अगर मैं करेक्ट हूँ तो।
बिल्कुल सही कहा।
इन सारी चीज़ों के साथ साथ क्योंकि अब चुनाव का वर्ष है और इसलिए कांग्रेस में जो भी एक्टिविटी अब होंगी उस पर सभी की नज़र रहेगी, मीडिया की भी, आम लोगों को भी, क्योंकि वोटर्स पर अब बहुत कुछ निर्भर कर रहा है। और इसीलिए आज हमने इनके साथ इनका एक ये विशेष इंटरव्यू करने का फैसला लिया है ताकि जो अब कांग्रेस का आगे का रास्ता होगा, चाहे वो बीजेपी से चुनाव हो, चाहे आम आदमी पार्टी की एक नई एंट्री हो रही है इस बार, बहुत सारी चीज़ें himachal के चुनाव में आपको नई भी दिखेंगी, क्योंकि बीजेपी में जिस तरह से जनरेशन का एक परिवर्तन हुआ, अब कांग्रेस में भी लगभग वही दौर है। और इन सारी चीज़ों के बीच में आज सुखविंदर सुक्खू जी से बात करेंगे कि जो अब चुनाव को कैसे बनाएंगे बीजेपी के साथ। और पहला सवाल सर मेरा यही है कि ये जो तीन जो लोगों पे आप जिम्मेदारी दी गई है, विधानसभा चुनाव को अब किस तरह देखते हैं?
देखिए, श्रीमती सोनिया गांधी जी ने जब व्यक्तिगत तौर पर बुलाकर मुझे कहा कि आपको हम प्रदेश कांग्रेस कमेटी के चुनाव प्रचार की जिम्मेवारी दे रहे हैं, तो मैंने उसी दिन समझ लिया था कि बहुत बड़ी जिम्मेवारी मुझे मिल रही है और मेरी जवाबदेही भी इसमें तय होगी, क्योंकि निश्चित तौर पर इससे पहले जो चुनाव प्रचार कमेटी के जो अध्यक्ष हुआ करते थे वो 40 साल से वीरभद्र सिंह जी थे, राजस्थान में अशोक गहलोत जी थे, उत्तराखंड में हरीश रावत जी थे। तो निश्चित तौर पर उन्होंने एक इंगित किया इस बात को कि आने वाले चुनाव में हमारा जो पार्टी के जो प्रचारक होंगे उस चेहरे के और साथ में दो साथी और जो चेहरे लगाएंगे उनके अनुसार पार्टी आगे बढ़ेगी।
लेकिन सर जो इस बार चुनाव में व्यवस्था बनाई गई है कांग्रेस की तरफ से, इससे पहले आपको कभी याद है कि बिना सीएम फेस के कांग्रेस चुनाव लड़ी हो himachal में?
देखिए, मैं ये कह सकता हूँ कि ये सब चर्चाएं आई सीएम का चेहरा, पहले भी सीएम के बगैर चेहरे के चुनाव लड़ती रही है। और आप देखिए, कई बार तो जब सत्ता पक्ष में होते हैं तो सीएम का चेहरा तो जो सत्ता पक्ष के मुख्यमंत्री होते हैं वही रहे हैं, और विपक्ष में पहले हर एक बार ये प्रयास किया गया कि मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित किया जाए, लेकिन पार्टी ने और हमारी राय में ये तय हुआ कि कोई भी मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं होगा, सामूहिक नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा।
वही रहे, बिल्कुल।
और निश्चित तौर पर यह भी मैं कह सकता हूँ कि मुख्यमंत्री का चेहरा क्या होता है, पहले विधायक चुनकर आए, विधायकों की राय जानी जाए, उसके बाद श्रीमती सोनिया गांधी, श्री राहुल गांधी जी फैसला करेंगे कि कौन मुख्यमंत्री होगा। क्योंकि विधायक तो हम हाथ के निशान पर चुनकर आ रहे हैं ना, किसी व्यक्ति के विशेष के चुनाव पर चुनकर नहीं आ रहे हैं। अगर हम व्यक्ति को सोचे कि वो बड़ा है और पार्टी की विचारधारा और चुनाव निशान छोटा है तो ये गलत बात है। तो हम जिस चीज़ से चुनाव जीत कर आ रहे हैं पहले उस चिन्ह का सम्मान करें, उस विचारधारा का सम्मान करें, फिर उस विचारधारा का जो राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिनिधित्व करता है वो जो बात कहते हैं उसके अनुसार ये फैसला किया जाए। अगर कोई ऐसा समझता है कि मैं पार्टी की चुनाव चिन्ह के बगैर चुनाव जीत सकता हूं तो उसको उनका चेहरा लगा के चुनाव जीत लेना चाहिए।
जी
फिर पार्टी की चुनाव हाथ के चुनाव निशान और कांग्रेस पार्टी की क्या जरूरत है। तो मुख्यमंत्री का चेहरा जो आपने घोषणा किया है तो उसमें मेरा ये मानना है कि हमारा मुख्यमंत्री का चेहरा चुनावों के बाद हो, यही एंटोनी कमेटी भी रहती है और मुख्य सभी विधायकों की राय के बाद जो अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी तय करेगी वो मुख्यमंत्री बनेगा।
तो इस बार जो ये प्रदेश अध्यक्ष को लेकर फैसला हुआ, इसका बैकग्राउंड क्या है, क्योंकि आप लोग पहले से हाईकमान के साथ डिस्कशन में थे।
देखो, मुझे बड़ी खुशी है कि हर मामले में राष्ट्रीय हाईकमांड ने हमसे बातचीत की है और इस संदर्भ में एंथोनी कमेटी बनी। एंथोनी कमेटी की राय में ये लाया गया कि हर बारी जो प्रदेश कांग्रेस कमेटी के पिछले जो अध्यक्ष रहे वो चुनाव हार जाते हैं, चाहे वो पंजाब में था चाहे वो उत्तराखंड में था। तो एंथोनी कमेटी ने एक रिकमेंडेशन की जिसमें 6 सीनियर वरिष्ठ नेता थे कि अगर कोई प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष बनना है और किसी को प्रदेश कांग्रेस कमेटी की कंपेन अध्यक्ष की कुर्सी सौंपी जानी है तो उस संदर्भ में उन्हें एमएलए का चुनाव नहीं लड़ना पड़ेगा और ना ही वो पार्टी का मुख्यमंत्री का चेहरा होगा और संगठन का कार्यभार संभालेगा और संगठन का चेहरा होगा। तो हमसे भी चर्चा हुई, हमारे विधायक दल के नेता से भी चर्चा हुई। तो मैंने तो पहले ही दिन उसी समय कह दिया था कि मैं तो वही चुनाव लड़ना चाहता हूँ और राजनीतिक जीवन में मैं चुनाव लड़के यहीं पहुंचा हूं। तो इस संदर्भ में मैं कह सकता हूं कि पार्टी ने बहुत अच्छा फैसला किया है। अभी 3 प्रदेशाध्यक्ष नियुक्त किए हैं, चाहे वो ये हरियाणा में किया, चाहे गुजरात में किया और या चाहे himachal में किया, तीनों ने ये कहा कि तीनों को ये दिशा निर्देश होंगे कि वो एमएलए का चुनाव नहीं लड़ेंगे।
Himachal में भी वैसा ही है जी।
himachal में वैसे ही होगा वो तो एंथोनी कमेटी की रिपोर्ट है, वो तो लागू ही होगी ना।
जी। अब सर एक बात महत्वपूर्ण ये है कि जो कलेक्टिव लीडरशिप वाला फॉर्मूला है जो himachal में लागू किया गया, जो जिन लोगों को जिम्मेदारी दी गई, आप श्योर हैं कि ये सभी इस पे सहमत थे?
देखिए, हाई कमांड की सभी बातों पर हम सब लोग सहमत थे ये, और इन्होंने नियम बना दिया है कि प्रत्येक राज्य में जो भी नियुक्तियां होंगी उसमें 3 पद होंगे।
जी
एक होगा प्रदेशाध्यक्ष का, एक होगा चेयरमैन कंपेन कमेटी का, एक होगा विधायक दल के नेता का, और तीनों की शक्तियां बराबर होगी। और जो भी आगे नियुक्तियां होगी, जैसे कि कहीं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बदलने हैं या स्टेट पदाधिकारी बदलने हैं, वो तीनों बैठ के सहमति से करेंगे। तो यही जब हाई कमांड का आदेश है तो सबको मानना पड़ेगा।
कांग्रेस ने वर्किंग प्रेसिडेंट का फार्मूला बाकी स्टेट्स में भी अपनाया है, यहाँ पे भी अभी इस बार फार्मूला लगाया गया है ये, लेकिन ये काम क्या करेंगे, मतलब वर्क डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह होगा?
देखिए, हाई कमांड ने एक फैसला किया है, ये ठीक है कि Himachal Pradesh में ये पहली बार हुआ है, Himachal Pradesh में ये पहली बार हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये ठीक भी है कि कुलदीप सिंह राठौर जी पीसीसी अध्यक्ष रहे, वीरभद्र सिंह जी पीसीसी अध्यक्ष रहे, कौल सिंह ठाकुर जी भी पीसीसी अध्यक्ष रहे, मैं पीसीसी अध्यक्ष रहा। उससे पहले कभी वर्किंग प्रेसिडेंट बनाए नहीं जाते थे, और इस बार उन्होंने 4 वर्किंग प्रेसिडेंट बनाए। तो 4 वर्किंग प्रेसिडेंटों की राय ये है कि जो भी प्रेसिडेंट के फैसले होंगे उसमें वर्किंग प्रेसिडेंटों का हस्तक्षेप रहेगा, और वो फिर उनके फैसले के साथ सभी विधायक दल के नेता और प्रचार कमेटी के सदस्य से बातचीत की जाएगी। उस संदर्भ में शुक्ला जी के साथ बैठकर अगले ही जो हमारे इंचार्ज है उनके साथ बैठकर बातचीत की जाएगी और निश्चित तौर पर आगे की राह को देखा जाएगा कि कैसे हमने आगे बढ़ना है।
ओके, अब बात करते हैं आपकी कमेटी पर। जो प्रचार समिति, अब आप चुनाव प्रचार समिति को हेड करेंगे, उसके लिए आगे कुछ आपने सोचा है कि किस तरह से, क्योंकि जो इलेक्शन है इस बार थोड़ा सा डिफरेंट डायनामिक्स पे हो रहा है, खासकर तीसरे की एंट्री की वजह से, तो प्रचार समिति क्या प्लान क्या किया है?
देखिए, कंपेन कमेटी का हेड कौन होता है? जो पूरे Himachal Pradesh में जिसकी जान पहचान हो और जो कंपेन चला सके और जिसको आम जनता भी सुने, जिसकी बात को अगर वो बात रखता तो उसमें वेट हो। अब मुझे राजनीतिक जीवन में एक चीज़ का ज़रूर अच्छा है कि हमारे NSUI, youth कांग्रेस पार्टी का कार्य करते करते सब जगह हमारे पास व्यक्ति भी है। अब हमने किन मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ना, उन मुद्दों को हमने आगे लाने की कोशिश की है। हमने कहा कि पहली बार हम चुनाव सत्ता परिवर्तन के लिए नहीं लड़ना चाहते कि हमें सरकार बना दो। हम कहते हैं कि आप हमें इस बार मौका दो, हम व्यवस्था परिवर्तन के लिए चुनाव लड़ना चाहते हैं। 40 साल बाद Himachal Pradesh में कांग्रेस पार्टी की नया नेतृत्व आया, नई लीडरशिप आई है, तो सत्ता परिवर्तन के लिए लोग देते रहते हैं, लेकिन हम व्यवस्था परिवर्तन के लिए ये चाहते हैं और व्यवस्था परिवर्तन के रूप में हम जनता की जो समस्या है उनका निपटारा करेंगे।
लेकिन जो कैंपेन होगा, जैसे ऐसा है कि बीजेपी ने कुछ रैलियां प्लान की हैं, आपको पता है अभी प्रधानमंत्री का जो दौरे हैं वो होंगे डेफिनेटली, क्योंकि चुनाव में स्टेट जा रहा है, और तीसरी पार्टी भी इस बार आम आदमी पार्टी के तौर पे है, तो जो कैंपेन है स्टार्ट कहाँ से करेंगे? क्या शिमला जिला को लेकर बातचीत हुई?
नहीं देखो, शिमला जिला में तो कंपेन हो गया, हमने रोड शो कर दिया और रैली भी कर दी है।
जी हाँ,
अभी मैं सोलन गया था, उसमें भी रोड शो हुआ है। और अभी मैं ऊना था, सभी कांग्रेस जन, चाहे विधायक दल के नेता मुकेश अग्निहोत्री जी है, सतपाल रायजादा जी है, कुलदीप कुमार है, विवेक शर्मा जी है, सब ने चुनाव लड़ा, सब एक छत के नीचे आए। फिर मैं हमीरपुर गया था, हमीरपुर जाने के बाद राजेंद्र राणा, मैं और इंद्रदत्त लखनपाल जी सब में इकट्ठे हो गए। पहले तो पार्टी का जो एक मैसेज देते हैं कि हम बटे हुए तो उसको इकट्ठा करना है। उसके अलावा जिसमें भी वर्किंग प्रेसिडेंट है या प्रदेशाध्यक्ष है, जिसमें जहां भी रैली करने की क्षमता होगी रैलियां करेंगे, और कई जगह हमारी ज्वाइंट रैलियां होगी, तीनों की होगी, जिसमें हम राहुल गांधी जी को बुलाएंगे, सोनिया गांधी जी को बुलाएंगे, शुक्ला जी को बुलाएंगे, तो तीनों की।
ज्वाइंट मतलब तीनों की,
इसके अलावा क्योंकि समय बहुत कम है, मेरे पास कहीं समय होगा तो मैं वहाँ विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव में जाऊंगा, प्रतिभा सिंह जी के पास समय होगा वो उस विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव में जाएंगे, मुकेश अग्निहोत्री जी के पास समय होगा वो उन विधानसभा क्षेत्रों में जाएंगे।
मतलब आप तीनों में से, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष का तो खैर वो खुद चुनाव नहीं लड़ रही हैं इसलिए दौरा कर सकती हैं पूरे स्टेट का, लेकिन आप लोगों अपनी सीटों पर भी लड़ रहे हैं, तो उससे उसके अलावा आपको पूरे प्रदेश का दौरा भी करना है दोनों को।
हाँ जी, जी
और अभी जो एक शुक्ला जी ने धनीराम शांडिल जी का नाम भी लिया था चौथे व्यक्ति के तौर पर, और पहले से भी कांग्रेस ये वर्कआउट कर रही थी फॉर्मूला, वो क्या जिम्मेदारी है उस तरह से?
नहीं, उनको भी है, वो हमारे SC leaders हैं, तो उनको भी साथ हमारे जब उनके पास समय होगा कंपेन करेंगे। और अच्छा व्यक्तित्व है, ईमानदार छवि है धनीराम शांडिल जी की, और उनकी एक फौजियों में भी अपनी पकड़ है, एक्स सर्विस मैन है कर्नल धनीराम शांडिल जी, तो निश्चित तौर पर जहां उनका होगा अपने तरह से वो भी प्रचार करेंगे।
इस विधानसभा के दौरान जो एमएलए आप लोग चुन के अभी आए थे, उसमें खासकर ये जो सामाजिक पक्ष होता है एक, जो जैसे कोविड काल बीच में था, बड़ा टफ टाइम रहा, और उसके बाद कई तरह की चीज़ों को लेकर जो एमएलएज की अपना रोल है वो रीडिफाइन हुआ है एक तरह से। इस बार का जो ये कार्यकाल है, इसमें सीएलपी के तौर पे अंदर अपना योगदान आप कैसे देख रहे हैं?
आपको पता है कि सीएलपी के तौर पर हमने सरकार ने नोटिफाई किया था कि 30% सैलरी देनी है, तो मैंने और राकेश सिंघा जी सीपीएम वाले, उन्होंने पूरी सैलरी भी दी है, और भी हो सकता कोई विधायक, मुझे जानकारी नहीं है। और जब समाज में महामारी आती है तो जो भी, चाहे वो जनप्रतिनिधि थे या सरकारी कर्मचारी थे या कोई भी था, सब ने बढ़ चढ़ कर इसमें योगदान दिया। ऐसी स्थिति में जब हम घरों में बैठे थे तो मेरे दिन मन में भी एक दिन विचार आया कि यार हम लोग भी समाज के अभिन्न अंग है, हमारा भी एक दायित्व बनता है। तो उस संदर्भ में हमने अपना यहाँ मैंने अपने निजी अपने पैसे जो घर के पैसे होते हैं उनसे 11 लाख रुपया मैंने माननीय मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी को मुख्यमंत्री राहत कोष के लिए दिया। उस समय मेरा कुछ कांग्रेस के लोगों ने विरोध भी किया कि आपको उनको देने की क्या जरूरत थी, लेकिन वो महामारी का ज़माना था और हमने सोचा कि दान करें। कुछ लोग कह रहे थे कि आपको बीजेपी का मुख्यमंत्री है, मैंने उनसे कहा कि ये बीजेपी की बीमारी महामारी कोई मुख्यमंत्री से संबंधित नहीं है और किसी पार्टी से संबंधित नहीं है, ये समाज से संबंधित है और हम सबका दायित्व बनता है।
सर, अभी जो एक सवाल बीच में आ रहे हैं, वैसे कल प्रतिभा सिंह का पहला जो कार्यभार ग्रहण के बाद एक बैठक थी कांग्रेस ऑफिस में, उन्होंने बड़े कैटेगोरिकली कहा कि अनुशासनहीनता पार्टी में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुझे लगता है आज के दौर में ये ज़रूरी भी है क्योंकि कांग्रेस को यूनाइट फेस एक आगे शो करना है। लेकिन जैसे अध्यक्ष के कार्यभार ग्रहण में भी बहुत सारे लीडर आपके कुछ चेहरे गायब थे, जैसे सुधीर शर्मा नहीं थे, पवन काजल वर्किंग प्रेसिडेंट हैं वो भी नहीं थे, और वो रादर दूसरे दिन मीटिंग में भी नहीं थे, दूसरे दिन तो कहीं नहीं थे, इवन राजेंद्र राणा भी नहीं दिखे जिस दिन दूसरे दिन मीटिंग थी, क्योंकि वर्किंग प्रेसिडेंट का जैसा आप कह रहे हैं कि रोल है इसमें।
कौन से थे ऐसे और कौन था?
और आशा मैडम भी नहीं थी, लेकिन उन्होंने अगले दिन कहा था खुद ही फेसबुक पे कि उनको टांग में कोई इशू था फ्रैक्चर की वजह से। लेकिन सवाल तो बीच बीच में उठते रहते हैं क्योंकि जब भी ये एक फेज़ आता है इस तरह का तो ये उठते रहते हैं। अगला चैलेंज जो है वो किस तरह से देखते हैं कि ये सारी चीज़ें यूनाइट रहे?
नहीं, देखिए एक मेरी बात सुनो, कई बार जैसे पवन काजल जी है, उन्होंने निजी तौर पर वो बाहर गए हुए थे, उनकी 5 तारीख की डेट नहीं थी, वो बाहर गए हुए थे, उन्होंने आना ही जब 5 तारीख की रात को था तो कैसे पहले आ सकते?
अच्छा, वैसे सुधीर जी की भी सूचना ये आई थी कि कोलकाता गए हुए हैं कुछ।
तो मैं आपको कुछ उदाहरण देना चाहता हूँ। तो अगर वो 5 तारीख को बाहर गए थे और शाम को आना था तो कैसे रैली का पोस्टपोन की जा सकती है, क्योंकि समय के अनुसार।
जी जी।
उसी तरह सुधीर जी है, अगर वो कहीं बाहर गए हैं और नहीं आ रहे हैं तो उसका मतलब ये नहीं कि वो पार्टी से दूर है, पार्टी की विचारधारा में है। अगर कोई रैली नहीं अटेंड करता तो उसको गुटबाजी नहीं माना जाना चाहिए, उसको यही माना जाना चाहिए कि किसी निजी कारणों से नहीं आए। अब जैसे राजेंद्र राणा जी है, वो कई कार्यक्रमों में मेरे साथ थे, कई में नहीं आते। कई बार होता है ऐसा कि हम लोग राजनीतिक दृष्टिकोण दूसरा रखते हैं, तो इन चीज़ों को आप गुटबाजी से जोड़कर मत देखिए। अब गुटबाजी खत्म हो चुकी है। संगठन में प्रतिभा सिंह जी ने ठीक कहा कि अनुशासन होना चाहिए और कोई संगठन तब तक नहीं चलता जब तक उसमें अनुशासन ना हो। अनुशासनहीनता तो किसी भी स्तर पर बर्दाश्त नहीं की जानी चाहिए। और मेरा ये मानना है कि इस दृष्टिकोण से को बाहर रखते हुए कि ये लोग नहीं आए, ये सब लोग कांग्रेस पार्टी से संबंधित है और कांग्रेस की विचारधारा से जुड़े हुए लोग हैं। ये सब लोग भारतीय जनता पार्टी की जन विरोधी नीतियों का मुंह तोड़ जवाब देंगे।
इस बार चुनाव में आप अभी बीजेपी सरकार के खिलाफ क्या मुद्दे देख रहे हैं?
देखिए, सबसे बड़ा मुद्दा तो भ्रष्टाचार का है। पेपर लीक हुआ उनका, पुलिस भर्ती का पेपर लीक हुआ। पहले तो पुलिस भर्ती का पेपर जब सबॉर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड बना है तो उसके माध्यम से होना चाहिए था, तो क्यों उसको दूसरे माध्यम से उसका पेपर किया गया? तो जो नियत थी उसमें तो वो पहले से थे कि अपने आदमियों की भर्ती करनी है और अपने आदमियों को पेपर लीक करके उनके नंबर अच्छे लाने हैं। तो इस प्रकार की प्रक्रिया अगर ये सरकार युवाओं के साथ धोखा करती है और कुछ चुने हुए लोगों को, अपनी पार्टी के लोगों को आगे लाने के लिए सरकारी नौकरियों में देने के लिए पेपर लीक करती है, तो आप बताइए सबसे बड़ा भ्रष्टाचार तो ये है जो सरकार में पारदर्शिता नहीं है और जो सरकार में भ्रष्टाचार पनपा है, मुख्यमंत्री ने उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की गई है?
जी।
मुख्यमंत्री ने इतने भ्रष्टाचार के केसेज या ड्रग इंस्पेक्टर बनता हुआ, उसके बाद उसको दोबारा रीइंस्टेट कर दिए गए। कई ऐसे उदाहरण है। तो भ्रष्टाचार मुख्यमंत्री है। अब देखो, भ्रष्टाचार के कारण हमारे स्पीकर थे राजीव बिंदल जी, तो उनसे इस्तीफा क्यों लिया अगर उन्होंने भ्रष्टाचार नहीं किया? तो कुछ मुद्दे हैं भ्रष्टाचार से संबंधित मुद्दे हैं। महंगाई से संबंधित बहुत बड़ा मुद्दा है। महंगाई आसमान छू रही है। कौन सा ऐसा घर है जो महंगाई की आग से ना झुलस रहा हो? गैस का सिलेंडर, दालें, सरसों का तेल, आम आदमी का जीना दुश्वार हो गया। बेरोजगारी, रोजगार मिल नहीं रहा और रोजगार सिर्फ अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं को मिले तो पेपर लीक करवाए जा रहे हैं। रोजगार अगर कहीं मिला है तो वो धर्मपुर विधानसभा क्षेत्र मंडी का और सिराज विधानसभा क्षेत्र जयराम ठाकुर जी का, जहां रोजगार के अवसर पैदा किए गए और उनको नौकरी लगाया गया। 66 विधानसभा क्षेत्र में तो रोजगार मिला ही नहीं है। तो जो अपने क्षेत्रों की सोचता हो और युवा रोजगार, गरीब युवा लोगों की नहीं सोचता हो, बेरोजगारों की नहीं सोचता हो, तो वो सरकार क्या प्रशासनिक क्षमता रखती है कि अभी सत्ता में रहे? जिनकी नीयत साफ नहीं होती, जिनकी सोच साफ नहीं होती, सिर्फ अपने लिए सोचना और अपनी पार्टी, अपने कार्यकर्ताओं के लिए सोचना है, वो प्रदेश का भला नहीं कर सकते। इसीलिए हम कहते हैं कि हम सत्ता परिवर्तन के लिए नहीं आ रहे हैं, हम व्यवस्था परिवर्तन के लिए आ रहे हैं। आप मौका दीजिए, हम व्यवस्था में बदलाव लाएंगे।
ठीक है, लेकिन इस बार चुनाव में तीसरे भागीदार के तौर पे आम आदमी पार्टी आ रही है। शिमला नगर निगम चुनाव उससे पहले है हालांकि, लेकिन उसमें उनका फोकस उतना नहीं है, विधानसभा के लिए लगभग पूरा है, जो दौरे अभी तक हो रहे हैं आप देख ही रहे हैं। आम आदमी पार्टी को इस बार आप कितना थ्रेट मानते हैं himachal के इलेक्शन, ना केवल कांग्रेस के लिए, ओवरऑल himachal के इलेक्शन के लिए?
देखिए, लोकतंत्र की विशेषता ये होती है कि कोई भी पार्टी अपना भाग्य जब चुनाव होते हैं चाहे किसी भी प्रदेश में तो अपना आजमाए, और अच्छी बात है वो आजमा रही है।
आजमाए,
और लोकतंत्र में अपनी अपनी पार्टी के अपने मुद्दे आए हैं, केजरीवाल साहब ने रखे हैं। लेकिन ये पहली बार नहीं है Himachal Pradesh में। Himachal Pradesh में पहले भी मोर्चे बनते रहे हैं, पहले भी पार्टियां बनती रही है, और जितने भी चुनाव हुए उसमें 3 से 4 से 5% मत वो मोर्चे लेते रहे हैं। पिछली बार मेश्वर सिंह जी का मोर्चा था, उससे पहले हमारे पंडित सुखराम जी की पार्टी थी, ज़्यादा 6-7-7% तक ले गए थे।
वो हालांकि ज़्यादा वोट ले गए थे।
तो आम आदमी पार्टी भी अपनी बात जनता की अदालत में रख रही है, और वो ये कहना कि कांग्रेस पार्टी ने कुछ नहीं किया, ये देश को लूटा, ये गलत बात है। Himachal Pradesh में तो कांग्रेस पार्टी ने ही सब कुछ किया है, तो उनको अभी रास्ता तय करना है, और जब वो अपना रास्ता शुरू किया है उन्होंने, तो उनका रास्ता लंबा है और लंबा रास्ता तय करने में समय लगेगा।
पर आम आदमी पार्टी कह रही है, हालांकि इसको आप साइकोलॉजिकल भी एक तरह से मान सकते हैं कि हमारा जो लड़ाई है वो बीजेपी से है, कांग्रेस से नहीं है।
अब उनके कहने से Himachal की जनता तो जानती है ना कि किसके साथ लड़ाई है। वो अखबारों के माध्यम से सिर्फ ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने के लिए इस प्रकार के ध्यान देते हैं।
एक वजह यह भी थी शायद कि कांग्रेस फील्ड में अभी थी नहीं जब तक ये डिसीजन पेंडिंग था।
नहीं, ऐसा था, कांग्रेस का भी फैसला पेंडिंग था, तो लोगों में, कुछ लोगों में ये राय थी कि यार कांग्रेस पता नहीं किस ढर्रे से जाएगी।
हाँ।
और जब चर्चा करके, विस्तृत चर्चा करके सब लोगों ने आपस में विचार विमर्श करके श्रीमती सोनिया गांधी जी ने, श्री राजीव शुक्ला जी ने अच्छा फैसला किया, तो उसमें किसी को दो राय नहीं होनी चाहिए, उंगली नहीं उठनी चाहिए। जहाँ संगठन की अनुभव की बात है, हम सब लोग मिलकर, चाहे प्रतिभा सिंह जी है चाहे मुकेश अग्निहोत्री, हम सब मिलकर संगठन को आगे बढ़ाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
अच्छा, अब आप दो बार यहाँ शिमला में पार्षद रहे हैं नगर निगम में। विधानसभा चुनाव जो है वो तो सामने है ही, लेकिन उससे पहले नगर निगम चुनाव हो सकता है शिमला वाला, और अभी कोर्ट में केस है, मुझे लगता है कि टाइम से निकल जाना चाहिए, उसके बाद प्रोसेस ही शुरू हो जाएगा। यहाँ कांग्रेस का अब कितना वो देखते हैं आप, क्योंकि ये पहली एक तरह से पहला इलेक्शन है आप लोगों के लिए, नई टीम के लिए।
मैं आज दावे के साथ कह सकता हूँ, शिमला नगर निगम चुनाव कांग्रेस पार्टी जीतेगी। मैं कारपोरेशन का कारपोरेटर रहा हूँ और मैं स्टूडेंट्स लाइफ भी मेरी यहीं रही है।
हाँ,
अगर आप कहें कि शिमला नगर निगम के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ये सोच रही है कि आप कभी हम चुनाव चिन्ह पर चुनाव करवाएं या चुनाव चिन्ह के बगैर चुनाव करवाएं, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि कांग्रेस पार्टी ने, खासकर मैंने पिछले रात को ही अपने कांग्रेस के शिमला जिला के जो शिमला शहर के वरिष्ठ लोग थे और उसमें हमारे वर्किंग प्रेसिडेंट हर्ष महाजन जी भी थे और भी थे, हमने बैठकर एक रणनीति बनाई है। और अगर हम उस रणनीति को प्रतिभा सिंह जी को भी बताएंगे, उनके साथ चर्चा करेंगे, उस रणनीति के तहत हम शिमला नगर निगम के चुनाव में जाएंगे और उनसे चर्चा करने के बाद एक आक्रामक धार हम यहाँ शिमला नगर निगम में चुनाव जीतने के लिए बनाएंगे। और आज मैं आप इस चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ, शिमला नगर निगम का चुनाव कांग्रेस पार्टी जीतेगी और अच्छी मेजोरिटी से शिमला नगर निगम का चुनाव जीतेगी।
अब जब आप फोरकास्ट कर ही रहे हैं तो विधानसभा चुनाव का ही बता दीजिए, जो अभी आने वाला विधानसभा चुनाव है, जिलावार जो वर्कआउट है वो पार्टियां करती हैं, आपने भी दौरों के दौरान देखा होगा।
नहीं, क्योंकि हाँ ठीक है,
आप अगर इस बार ऊना से लेकर हमीरपुर संसदीय क्षेत्र देख लें या फिर शिमला वाला देख लें, कांगड़ा का देख लें, तो क्या स्कोप अभी देख रहे हैं इस इलेक्शन
देखिए बड़ा अच्छा सवाल किया। अभी ये चुनाव एक महीना पहले होना है, तो फोरकास्ट एक महीना पहले लोगों की नब्ज जानी जाती है। तो जब आपका हमारा विधानसभा का चुनाव होगा और जो उसके एक महीना पहले आप मुझे मिलना और मैं आपको पूरी चीज़ बता दूंगा।
उसके एक महीना पहले? चलिए अब इसको बदल के पूछता हूं मैं यही सवाल कि जो ये क्लियर हो गया कि प्रदेश अध्यक्ष चुनाव नहीं लड़ रही हैं, ये नेशनल फार्मूला है अब।
हाँ, ये तो मैंने नहीं, नेशनल फार्मूला ये मैंने थोड़ी किया।
हाँ कांग्रेस लिए, जी जी जी, नहीं नहीं, वो क्लैरिटी हो गई ना। लेकिन क्या पब्लिक डिमांड भी एक चीज़ होती है पॉलिटिक्स में, जब चुनाव का बारी आएगी, नज़दीक नज़दीक आएगी, तो हो सकता है कोई ये भी हो जाए कि पब्लिक परसेप्शन भी तो होती है ना।
अब कोई पब्लिक डिमांड ही नहीं है, हाथ पब्लिक परसेप्शन अब हाथ का निशान ही बनेगा।
अच्छा ठीक है,
जो भी होगा ना पब्लिक परसेप्शन में, वो हाथ का निशान होगा।
हाँ हाँ
उस हाथ के निशान के लिए तो लड़ाई लड़ी जा रही है।
जी,
अब हम कांग्रेस पार्टी किसके साथ चलती है? कोई सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथ चलती है? नहीं।
हाँ,
कोई किसी और व्यक्ति के साथ चलती नहीं। तो कांग्रेस की विचारधारा और हाथ के निशान के लिए चलती है।
हाथ के निशान,
जिसको कांग्रेस की विचारधारा में विश्वास है, जिसको हाथ के निशान की जरूरत है, वो लड़ रहा है ना चुनाव।
जी जी जी
जो बेचारा हाथ का निशान जिसको नहीं मिल रहा, वो कहीं बेचारा आम आदमी पार्टी में जाएगा। चुनावों के वक्त क्या होता है, तीसरा मोर्चा बनता है, तो जिसको हाथ का निशान नहीं होता कभी वो आम आदमी पार्टी में चला जाएगा या तीसरे मोर्चे में चला जाएगा।
जी,
वैसे ही भारतीय जनता पार्टी को जिसको कमल का निशान नहीं मिलेगा वो किसी और पार्टी में चला जाएगा। तो इसलिए आप इन चीज़ों को छोड़ दीजिए। और जो पब्लिक परसेप्शन, ये सब कहावतें हैं, स्टैंडिंग स्लोगन्स है।
ठीक है। अब अगर प्रदेश अध्यक्ष को उस जिम्मेदारी से अलग कर दें, क्योंकि उन्होंने चुनाव लड़वाना है पूरे प्रदेश में, तो बचे फिर जिम्मेदारी जिनको दी गई है दो लोग, आप और सीएलपी लीडर।
जी नहीं, हम लोगों को भी बोला कि प्रदेश अध्यक्ष बनना है आपने, तो आप बताइए, ये हमें भी बोला गया।
हाँ नहीं, शर्त थी ना वो तो, प्रदेश अध्यक्ष बनने के लिए शर्त थी।
हाँ, शर्त हमने बोला भी, हमने तो चुना।
आपने बोला हमने चुनाव लड़ना है, है ना, तो उससे वो बाहर।
हाँ जी जी,
लेकिन क्या मुख्य जो अगला सीएम फेस है, अगर विधायक कांग्रेस के पास होते हैं तो इन दो नामों में से कोई एक तो होगा ना?
क्यों होगा दो नामों में से?
अच्छा, सभी एमएलए में से।
जो भी जो विधायक बनेगा वो होगा। पहले तो एलिजिबिलिटी विधायक बनने की है,
अब देखिए, कुछ तो संकेत मिलते हैं अगर प्रचार समिति की।
वो जनता जानती है संकेतों को।
ओके, बस ठीक है, मैं यही कहना चाह रहा था। अब जब जनता जानती है कि प्रचार समिति की कमान जब वीरभद्र सिंह के पास थी, अब आपके पास है, और उसके बाद जो चुनाव होंगे वो फिर वो है। लेकिन आप लोगों ने ये ओपन छोड़ दिया है क्वेश्चन कि एमएलए पहले जीत के आए, उसके बाद तय करें कि अगला रास्ता क्या होगा।
कोई भी एमएलए हो सकता है उसमें।
हाँ, मैं वही कह रहा हूँ।
देखिए, कोई भी एमएलए होगा, फिर एमएलए की राय जानी जाएगी, फिर श्रीमती सोनिया गांधी और राहुल गांधी जी फैसला करेंगे।
हाँ
किसके पक्ष में फैसला करते ये कभी सोचा जा सकता था कि किसके पक्ष में फैसला होगा? जिसके भाग्य में होगा। कहते हैं ना कि गुणवान बड़ा कि भाग्यवान बड़ा। कई बार गुणवान रह जाता है, भाग्यवान साथ दे जाता है। भाग्य राजनीति में सबसे बड़ी चीज क्या है? भाग्य का साथ होना जरूरी है।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये लगभग इतना तो तय है कि कांग्रेस में लीडरशिप जो अगली पीढ़ी है अब वो है, है ना, इतना तो तय है।
हाँ जी जी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अब एक बात ये कर लेते हैं सर कि जो टिकट कमेटी में, क्योंकि आप मेंबर भी होंगे, जो फॉर्मेट बनाया अभी वो उस तरह से है, टिकट चयन का आधार क्या रखेगी कांग्रेस? क्योंकि कांग्रेस में हालांकि ज़्यादा कोई कंफ्यूजन नहीं होता इसमें, क्योंकि जो लोग फील्ड में काम कर रहे होते हैं उनमें से ही फिर कर लेते हैं, लेकिन जो मेन है आधार वो क्या रहेगा?
देखिए, आपने बहुत अच्छा सवाल ये चुनावों के मद्देनजर पूछा, बहुत अच्छी बात पूछी। एक तो स्वच्छ छवि के व्यक्ति को टिकट मिलेगा, ईमानदार व्यक्तित्व वाले को टिकट मिलेगा, और जो संगठन से जुड़ा होगा, संगठन में कार्य करते करते आगे आया होगा, उस व्यक्ति को टिकट मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। और स्वच्छ छवि वालों को हम टिकट देंगे, आम परिवार से उठकर जो राजनीति करते हैं उन लोगों को टिकट देंगे। थोड़ा सा हमको कार्य प्रणाली में ये भी देखना पड़ता है कि कई जगह कांग्रेस का कौन उम्मीदवार जीतने वाला है और जीतने वाले उम्मीदवार को टिकट देंगे, पर ईमानदारी सबसे पहले रखी जाएगी। ऐसा हो कोई किसी पर करप्शन की हुई, भ्रष्टाचार की हो तो उसको टिकट नहीं देंगे हम।
मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के लोग दोनों ये कह रहे हैं कि कांग्रेस के बड़े लोग हमारे साथ चर्चा में हैं और समय आने पे उसके बाद बताएंगे कि क्या है। तो आपको लग रहा है कि ऐसा खासकर आम आदमी पार्टी के आने के बाद कुछ भगदड़ जैसा कुछ बनेगा चुनाव के टाइम?
जी, जो उनके साथ चर्चा में या जो उनके साथ जाना चाहते हैं उनका स्वागत है, वो जल्दी जाइए ताकि हम अच्छे आदमियों को और आगे पार्टी मिलाए। कोई ऐसी बात नहीं है और किसी को रोकने की भी किसी को कोई जरूरत नहीं है। जाए हो, हम सत्ता के लिए राजनीति नहीं कर रहे, मैं इसीलिए कह रहा हूँ हम पार्टी में भी व्यवस्था परिवर्तन के लिए राजनीति कर रहे हैं। जो इस प्रकार की ब्लैकमेलिंग करते हैं तो उनको तो छोड़ देनी चाहिए पार्टी, कोई जरूरत ही नहीं है ऐसे लोगों की पार्टी में। कांग्रेस की विचारधारा इतनी कमजोर नहीं है कि किसी के कारण पार्टी कमजोर हो जाएगी और मर जाएगी।
एक चीज़ जो नॉर्मली अगर आप भी इसको फील करते होंगे तो आप तभी शेयर करें कि जो सरकार के खिलाफ जो मुद्दे होते हैं, खासकर himachal स्पेसिफिक, उनको उठाने में या उनको उस तरह से इशू बनाने में विपक्ष जैसा जितना मजबूती से विपक्ष को रखना चाहिए वैसा अभी दिख क्यों नहीं रहा है? अब तो खैर थोड़ा पिक्चर बदली है इस सारे सिस्टम से।
तो अभी तो दिखना स्टार्ट हुआ ना।
हाँ, इससे पहले काफी पीरियड।
इससे पहले देखो, आप भी कुछ चीजें हैं जो पर्दे के पीछे ही रहनी चाहिए।
पर्दे के सामने ला के उसका ज़्यादा महत्व नहीं रह जाता। लेकिन अब आप देखोगे कि पार्टी की आक्रामक धार होगी। कल ही अग्निहोत्री जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, प्रतिभा सिंह जी ने भी की है, हम लोग भी कर रहे हैं, और कितना कैडर में जोश है वो आप देख रहे हैं। और आने वाले समय में हम कई जगह और इस प्रकार की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे।
अभी जब आप, मेरा आखिरी सवाल है, उसके बाद अगर आप कुछ कहना चाहें तो आप कह सकते हैं। अभी जो सारी चीज़ें हुई इसके बाद जो तोरण द्वार लगे हैं ज़्यादा वो ऊना की तरफ ही लगे हैं, मतलब जो महतपुर वाली जो एंट्री है उसके बाद आप लोगों का दौरे रहे वहाँ। बाकी जो प्रदेश है वहाँ अब मूवमेंट कब दिखेगी हमें?
देखिए, आप गलत कह रहे हैं। मैतपुर से पहला प्रवेश मैंने किया था, मेरा ही प्रवेश था। दूसरा प्रवेश हमने परवाणु से किया। भारी बारिश, हाँ भारी बारिश में, हाँ तो अब यहाँ सारे कांग्रेस के लोग साथ थे, राम कुमार जी थे, लखविंदर राणा जी थे, संजय अवस्थी जी थे, सब थे।
वो तो अभी हुआ, पहला जब आपका हुआ तो मुकेश और आप साथ थे। हाँ,
तो यहाँ से हुआ। तो अब जो और बचे हैं उनमें भी दौरे करेंगे। आपके सामने आने वाले समय में अभी हम और इसको आक्रामक धारदार बनाएंगे, पूरे प्रदेश के आक्रामक धारदार बनाएंगे।
पूरे प्रदेश का जो।
और मैं कह सकता हूँ कि लोग कांग्रेस को लाना चाहते हैं। एक संशय उनके मन में रहता है कि पता नहीं ये आपस में कोई थोड़ा बहुत मतभेद तो नहीं है, जो फ्रैंकली आपको बेबाक नहीं फ्रैंक जो उन्होंने अब पाया कि अब ये चीज़ खत्म हो रही है।
अच्छा, ये आप भी फील करते हैं? हाँ।
क्योंकि जब फैसला नहीं हुआ था तो काफ़ी लोगों को ये उम्मीद थी कि पता नहीं क्या फैसला होगा, कैसे आगे आएंगे और कैसे आएंगे। तो कुछ लोग बेचारे जल्दबाजी में, कोई बड़ा आदमी आम आदमी पार्टी में नहीं गया, पर चले गए जिनको टिकट चाहिए थे।
नहीं, उसकी एक वजह और भी थी। आपके जो पूर्व अध्यक्ष थे अभी यहाँ himachal में, वो बार बार ये कह रहे थे कार्यकाल पूरा होने के बाद भी कि कोई बदलाव नहीं हो रहा है, और जैसा पंजाब में हुआ वर्किंग प्रेसिडेंट का, भाई वो हम यहाँ कोई नहीं करेंगे, तो उससे शायद ये लगा कि फिर पता नहीं अब हो रहा है नहीं हो रहा है, कंफ्यूजन थोड़ा हो गया।
हाँ, वो कंफ्यूजन रहा।
बीच में वो प्रशांत किशोर वाला इशू आ गया, तो ऐसा लगा कि कहीं वो जयपुर में जो एक चिंतन हो रहा है उस कहीं उसके बाद नहीं बात चली जाए, तो वो था। लेकिन ये ज़रूर है कि अभी इन सवालों को का जवाब कांग्रेस को देना है इस चुनावी वर्ष में कि सभी एक होकर चुनाव लड़ रहे हैं।
हाँ, निश्चित तौर पर एक होकर चुनाव लड़ रहे हैं। मैंने आपको कहा कुछ जगह प्रतिभा सिंह जी जाएंगे, सब वैसे तो उनको सब सारी जगह जाना है, लेकिन समय कम है, कुछ जगह हम लोग जाएंगे। तो इसका मतलब नहीं है कि हम दोनों इकट्ठे ही जाएंगे और एक ही समय एक समय व्यतीत करेंगे।
जी जी,
तो इकट्ठे और अलग अलग जाने को आप ग्रुप पॉलिटिक्स से मत जोड़ना इसको।
अच्छा ठीक है, मतलब ये सब ये मीडिया के लिए है।
हाँ, मैं आपको बता के आप वो लगते आज ये नहीं आया कल वो नहीं आया तो अच्छा नहीं लगता ना।
अच्छा
तो पहले क्लैरिटी कर देते कि इसको इकट्ठा और जोड़, इकट्ठे हम हर जगह जाएंगे, जहां हमारे पास समय होगा हम इकट्ठे भी होंगे।
अच्छा, आप लोग, हाँ, मुद्दों की बात जब हम कर रहे थे तो एक बात रह गई, वो थी कर्मचारियों के इश्यूज, खासकर जो फाइनेंशियल हैं। ओल्ड पेंशन को लेकर कांग्रेस बार बार कहती रही है। अभी जो आप लोग सदन के फ्लोर पे भी कह चुके हैं कि हम देंगे, ओल्ड पेंशन को लागू करेंगे।
तो एक तो मैं आपसे कंफर्म करना चाह रहा हूं कि इसका क्या कोई वो बनाया है, कोई वर्कआउट ऐसा किया है, खासकर अगर सेंट्रल गवर्नमेंट सपोर्ट ना करे।
देखो, दो चीज़ों पर हम वर्कआउट कर रहे हैं। आपने बहुत अच्छी बात की और कांग्रेस अपने घोषणा पत्र में भी ला रही है। पहले क्योंकि हम खुद कर्मचारी के बेटे रहे हैं, हम जानते हैं, और कर्मचारी क्या है, इसी प्रदेश का तो नागरिक है। इस प्रदेश के विकास में अगर कोई भी पत्थर लगा तो उसमें कर्मचारियों का सहयोग और अधिकारियों का सहयोग रहा है। कर्मचारी को ओल्ड पेंशन देनी है, और पेंशन की जरूरत कब होती है? आज के समय में पेंशन की जरूरत है 60 साल के बाद, जब तक उसका जीवन है तो उसको पेंशन की जरूरत होती है। अगर आप इकट्ठा पैसा दे देते हैं तो कभी वो बड़ी गाड़ी खरीद लेगा, कभी घर बना लेगा, और बाद में जब वो धीरे धीरे और बुढ़ापे की तरफ जाता है तो उसके पास पैसे नहीं रहते। अब मेरी माता जी है, वो 85 ईयर्स ओल्ड है। मेरे फादर के देहांत के बाद उनको भी पेंशन मिलती है, तो वो आज गर्व से पैसे निकाल के हमें भी 500 रुपया पकड़ा देते हैं। पोते जो हमारे बच्चे हैं उनको भी 100-100, 200-200 रुपया अपने जेब से निकाल के पकड़ाते हैं। तो वो क्या गर्व महसूस करती है? वो गर्व महसूस करती है कि मैं अपने बेटों के पैसों से नहीं पल रही हूँ, मैं अपनी बेटियों के पैसे से नहीं पल रही हूँ, मेरे को मेरे पति ने जो कार्य किया है सरकार ने, उसकी सेवा के लिए मैं करूँगा, उसकी सेवा के आधार पर मुझे मरते दम तक पेंशन मिल रही है। तब मैं इस पेंशन स्कीम के हकदार हूँ और मैंने इस मामले में राहुल गांधी जी से भी चर्चा कर ली है। और Himachal Pradesh में उसके बाद ही ये चर्चा करने के बाद ये छत्तीसगढ़ में भी पेंशन लागू हुई और राजस्थान में भी पेंशन लागू हुई, और Himachal Pradesh के कर्मचारियों को हम ओल्ड पेंशन देंगे ताकि उनका जो स्वाभिमान है, जो गरिमा है, वो जीवन के अंतिम सांस तक उनके साथ जाए। जब सरकार की जेब से उनके जेब में पैसा जाएगा, और अगर उनका कभी देहांत हो जाता तो उनकी पत्नी को स्वाभिमान से जीने का अधिकार रहे, अपने बच्चों की तरफ हाथ फैला कर ना देखना पड़े। ये ओल्ड पेंशन स्कीम उनको स्वाभिमान देगी और यही ओल्ड पेंशन स्कीम उनकी गरिमा को बनाए रखेगी। कांग्रेस पार्टी आपके चैनल के माध्यम से कहती है कि इसको अपने घोषणा पत्र में भी लाएगी और इसको हम आने वाले समय में हम इस पेंशन को Himachal के कर्मचारियों को भी देंगे।
जी, तो बहुत बहुत शुक्रिया सर।
और एक और मैं बात बताना चाहूँगा। आज हमारे जो दूसरी हम मुद्दा जिस पर हम विस्तृत विचार विमर्श कर रहे हैं, कृषक का है, हाँ, और पशुपालक का है।
किसान का।
आज Himachal Pradesh की 80% जनता जो है वो घरों गांव में रहती है, तो आधे गांव के लोग तो पशुपालक नहीं रहे, आधे जो रहे हैं अगर वो गाय का दूध पैदा करते, उत्पादन करते हैं, भैंस के दूध का उत्पादन करते हैं, पैदा करते हैं, पहाड़ी भाषा में दूधते हैं, तो उनको क्या होता है, उनको बेचारों को गाय के दूध का सरकार जो है मिल्क फैड है 40 रुपये प्रति किलो के हिसाब से खरीदती है और भैंस के दूध को 60 रुपये प्रति किलो के हिसाब से खरीदती है।
अब जब उसकी आय की बात करें तो उसकी आय, उसका खर्चा भी पूरा नहीं होता। तो तकरीबन 2 लाख लीटर दूध ये जो है Himachal Pradesh में उत्पाद होता है, 2 लाख लीटर। अब क्या है कि अब हम कैसे उसको नेचुरल खेती से भी जोड़ें, तो हम एक योजना पर कार्य कर रहे हैं। वो योजना है कि हम जो गाय का दूध है 40 रुपये की जगह 80 रुपये प्रति किलो खरीदेंगे और 10 किलो दूध खरीदने की गारंटी देंगे, सिर्फ 10 किलो।
अच्छा,
और उसी तरह भैंस का दूध भी हम 60 रुपये की जगह 100 रुपये खरीदेंगे और 10 किलो दूध खरीदने की गारंटी देंगे। बाजार में वही दूध हम 40 और 60 वाला 60 रुपये किलो बेचेंगे, जो थैलियों में बनकर आता है।
मतलब सब्सिडाइज करेंगे गवर्नमेंट की तरफ से,
नहीं, मिनिमम, हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस मिल्क का देंगे, milk and का ना।
MSP for milk
तो उससे क्या होगा कि गाय के दूध वाले को 80 रुपये प्रति किलो खरीदने के बाद वो रोज़ 10 किलो दूध सरकार उससे गारंटी के तौर पर खरीदेगी, 800 रुपया रोज़ का मिलेगा और महीने का 24,000 रुपया मिल गया। भैंस के दूध को हम 1,000 रुपया उसको रोज़ का मिलेगा और महीने का उसको 30,000 रुपया हो गया, प्रतिदिन 1,000 रुपया उसकी जेब में होगा। उससे क्या होगा, एक तो उसका जो इनकम होगी तो वो इनकम को जो होगा तो वो जो खर्चे गाय के फीड पर आते हैं, गाय की और चीज़ों पर आते हैं, वो उसके कम हो जाएंगे और वो फील करेगा कि मुझे 24,000 रुपया महीने का आना ही है। अब इस पर कितना पैसा खर्च आएगा? तकरीबन इस पर हम 1,000 करोड़ रुपए का खर्चा आने की है, वो भी तब अगर हम 4 लाख लीटर दूध का उत्पादन करते हैं। हर 20 किलोमीटर के बाद हम एक चिलिंग प्लांट बनाएंगे कि उस चिलिंग प्लांट में आ जाए। हर एक जिले में पायलट योजना के तहत एक हम उसकी डेयरी प्रोडक्ट को डेवलप करने के लिए 12 डेयरी प्रोडक्ट को बनाएंगे, तो तकरीबन 1,000 करोड़ खर्चा आएगा। 1,000 करोड़ खर्चा पैसा कहाँ से आएगा? अगर हम बिलासपुर भानुपल्ली रेल लाइन बना रहे हैं तो किसको फ़ायदा दे रहे हैं? सिर्फ 2 सीमेंट इंडस्ट्रीज़ को। और वो सीमेंट हमको कितने में बेच रहा है? 480 रुपये में। और हम उसमें कितना पैसा खर्च कर रहे हैं? पूरे ज़मीन की कॉस्ट जो है स्टेट कर रही है, और जो उसकी कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन है उसमें पता कितना खर्च कर रहे हैं?
स्टेट कर रही है।
25% हम खर्च कर रहे हैं। जब हम उसकी कॉस्ट शेयरिंग कर रहे हैं तो रेवेन्यू शेयरिंग की जब हम बात करते हैं तो बोलते हैं कि आपको रेवेन्यू शेयरिंग नहीं करेंगे, रेलवे वाले कहते हैं कि हम तो सिर्फ सर्विस देंगे। यानी कि 3,000 करोड़ रुपया लगाकर वो हमको सिर्फ क्या देंगे कि सर्विस देंगे, बनाया उन्होंने, प्रॉफिट वो कमाएंगे। इसी तरह बद्दी वाली लेना तो हम अपने कृषक को क्यों ना दें? वो नेचुरल खेती की तरफ भी जाएगा जब गोबर आएगा तो ये हमको पैसा उसी से मिल जाएगा। और डेयरी प्रोडक्ट कितने बनेंगे? उस दूध के डेयरी प्रोडक्ट बनेंगे, घी बनेगा, मक्खन बनेगा, ये बनेगा। तो इस तरह हमें ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करना है। यूरोप में सबसे पहले ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ किया गया था, फिर इंडस्ट्रियलाइजेशन उद्योगों का बहुत ज़्यादा हुआ था। तो जब लोगों के पास पैसा आता है तो उनकी में समृद्धि आती है और समृद्धि के साथ उनकी सोच में बदलाव आता है। इसलिए हम कहते हैं कि हम सत्ता परिवर्तन के लिए नहीं आ रहे हैं, हम व्यवस्था परिवर्तन के लिए आ रहे हैं।
पर ये चुनाव घोषणा पत्र के जो आइडियाज हैं ये अभी से मतलब पकना शुरू हो गए हैं, इसका मतलब।
चुनाव घोषणा पत्र से नहीं, व्यवस्था परिवर्तन के लिए आ रहे हैं। ऐसे ऐसे कानून है, आपको मैं बताऊं, रेवेन्यू डिपार्टमेंट, आपको मैं कुछ जानकारियां देना चाह रहा हूं क्यों व्यवस्था चाहिए।
रेवेन्यू डिपार्टमेंट में ऐसे कानून है जिससे आपको भी अपने परिवार से भी वो होगा। तो ये सारी चीज़ों को बदलने की जरूरत है। आप उस व्यवस्था में नहीं रह सकते जब आज़ादी के साल से चले आ रही कि इसको स्कूल खोल दो, ये खोल दो। हमें उनको शिक्षा देनी है। स्कूल कैसी शिक्षा देनी है जिससे वो आत्मसम्मान और स्वाभिमान की लड़ाई लड़ सके कि मैं हुआ है। तो इस प्रकार की व्यवस्था परिवर्तन के लिए हम आ रहे हैं। इसलिए हम जनता से कह रहे हैं कि आप इस बार मौका दीजिए। 40 साल बाद कांग्रेस की नई लीडरशिप आ रही है। हम सत्ता परिवर्तन, सत्ता हथियाने के लिए नहीं आना चाहते हैं, हम सत्ता चाहते हैं व्यवस्था परिवर्तन के लिए। धन्यवाद।
तो ये थे सुखविंदर सुक्खू जी, जो कांग्रेस की जो प्रचार समिति है उसके चेयरमैन हैं, और जैसा इन्होंने कहा कि ये व्यवस्था परिवर्तन के लिए कांग्रेस के लिए इस बार लोगों के बीच में जाएंगे और जो इनको जिम्मेदारी दी गई है तीन अलग अलग चेहरों को, उनमें से ये एक हैं। और इनकी जो आपने बातें सुनी उससे आपको ये आइडिया लग जाएगा कि कांग्रेस आने वाले दिनों में किस तरफ इस चुनाव को ले जाना चाहती है। आप सब लोग लाइव जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।